हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि मेजरिंग टेप को किस तरह से पढ़ा जाता है। आपको बिल्कुल प्रैक्टिकली हम यहाँ पर सब कुछ दिखाएंगे, आपको बस वीडियो को एंड तक देखना है। स्टार्ट करते हैं यहाँ पर। सबसे पहले आप यहाँ पर देखो मेजरिंग टेप है हमारे पास ये, ठीक है, इसके बारे में आप सभी को पता ही है। यहाँ पर हम देखते हैं कि है क्या क्या जो आपको सामने दिखता है वो एक्चुअली में है क्या। अगर मैं यहाँ पर यहाँ से स्टार्ट करूँ, देखो यहाँ पे जो आपको ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये सब दिख रहा है, ये क्या है? ये हमारे पास इंचेस वाली रीडिंग है। यानी कि अगर मैं इसकी बात करूँ, ये एक इंच, ये दो इंच है, ये तीन इंच, चार इंच, पाँच इंच, इस तरह से हमारे पास ये जो ऊपर वाली लाइन है ये हमें इंचेस शो कर रही है, यानी कि इंच का मतलब बता रही है। किस चीज़ को मेजर करेंगे, जैसे मैं यहाँ से इतना मेजर कर रहा हूँ तो यहाँ पर जैसे मैं पेन को मान के चलो पेन को मेजर कर रहा हूँ तो अप्रॉक्सीमेटली पाँच इंच तक ये आ रहा है हमारे पास। इतना क्लियर हो गया। आगे चले तो इसी तरीके से यहाँ पर आपको नीचे की तरफ रीडिंग्स दिख रही हैं, जैसे टू दिख रहा है, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, ये सारे रीडिंग्स आपको जो दिख रही हैं, डार्क जो लिखा हुआ है three, four, five, six, seven, eight, nine इस तरह से, या टेन लिखा हुआ है, ये आपके पास सेंटीमीटर शो कर रहा है। जैसे आपके पास एक स्केल होता है नॉर्मली, आपने सभी ने देखा होगा फिफ्टीन सेंटीमीटर वाला, तो वो यहाँ तक आता है फिफ्टीन आपके पास है ना, क्योंकि टेन है, फिर eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, तो फिफ्टीन सेंटीमीटर तक का स्केल का आपने देखा होगा इतना साइज रहता होगा। ये आपके पास आ गया सेंटीमीटर वाली रीडिंग। आपने इंचेस देख लिया जो आपको सामने सामने दिख रहा है, आपने सेंटीमीटर भी यहाँ पर देख लिया। उसके बाद यहाँ पर जैसे हम आगे की तरफ चलें तो यहाँ पर देखो ये आ गया हमारे पास ट्वेल्व। ये क्या था हमारे पास इंचेस चल रहे हैं ना, nine inch, ten inch, eleven inch, twelve inch, ठीक है। तो यहाँ पर आपको वन भी दिखा दिख रहा होगा यहाँ पर। तो ये हमारे पास जो वन हमें शो कर रहा है, ये हमें बता रहा है फुट, कि यानी कि यहाँ पर एक फुट हो गया। इतने साइज़ की जो यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारे पास क्या हो गया, एक फुट, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे देखोगे थर्टीन इंच, फोर्टीन इंच इस तरह से चल रहा है, लेकिन यहाँ पर वन और वन भी लिखा हुआ है रेड कलर में आपको दिख रहा होगा यहाँ पर। ये वन वन क्या है, ये आपको शो कर रहा है वन फुट वन इंच, क्योंकि यहाँ तक तो एक फुट आ चुका था, उसके बाद एक इंच एक्स्ट्रा भी आ गया ना, तो एक फुट और एक इंच यहाँ पे शो कर रहा है। उसी तरह से आगे चलेंगे तो ये एक फुट और दो इंच शो कर रहा है। इतना आपको समझ आ गया होगा। सामने आपको क्या क्या दिख रहा है जो बिल्कुल डार्क में है, आपको इंचेस दिखा डार्क में, आपको सेंटीमीटर दिखा और आपको मैंने फुट दिखा दिया। ये चीज़ें आपको सामने दिख रही हैं, विजिबल हैं। फिर एक फुट एक इंच इस तरह की चीज़ आपको सामने दिख रही हैं। इतना क्लियर हो गया। अब हम आगे की तरफ चलें, जैसे आपके पास आपको मैंने बताया सेंटीमीटर वाली रीडिंग है, थ्री सेंटीमीटर, ये फोर सेंटीमीटर, इस तरह से सेंटीमीटर वाली रीडिंग है, इतना आपको मैंने बता दिया, ठीक है। अब यहीं पर अगर हम ध्यान दें, अगर मैं इसी की बात करूं, जैसे सेंटीमीटर वाली रीडिंग की बात करूं, थ्री सेंटीमीटर और फोर सेंटीमीटर के बीच में आपको बीच में और भी तो लाइंस दिख रही हैं। ये छोटी छोटी लाइन जो आपको दिख रही हैं थ्री और फोर सेंटीमीटर के बीच में, ये सब क्या है? ये जो थ्री और फोर के बीच में आपको लाइन दिख रही है, ये सारी हमारे पास एम एम है, यानी कि मिलीमीटर, ठीक है।
थ्री सेंटी, ये थ्री सेंटीमीटर था, ये फोर सेंटीमीटर था, इनके बीच में जो लाइन है हमारे पास वो एम एम वाली है, इतना आपको समझ आ गया, ठीक है। आपको एम एम का भी पता लग गया स्केल में, फुट का भी पता लग गया, इंचेस का भी पता लग गया, सेंटीमीटर का भी पता लग गया। अब एक और चीज़ जो वर्ड सुनते होगे सूत, उसके बारे में आपको बता दूंगा वो सब क्या होता है, ठीक है। अब यहाँ पर एक बार फिर से हम रिवाइज कर लेते हैं। मैंने आपको बताया था एक फुट यहाँ पर, एक फुट आपके सामने यहाँ पर आ रहा है एक फुट। अब ये एक फुट जो आपके सामने है, ये एक फुट किसके बराबर है? बारह इंच के बराबर, क्योंकि दस इंच, ग्यारह इंच और बारह इंच, यहाँ से पता लग रहा है कि एक फुट में क्या रहता है, बारह इंचेस रहते हैं। वो यहाँ पर लिख कर रखा हुआ है मैंने कि एक फुट जो है वो बारह इंचेस के बराबर होता है। इतना आपको समझ आ गया, ठीक है। एक फुट का आपको समझ आ गया बारह इंच के बराबर। अब मैं इस अगर एक इंच की बात करूं, जैसे टू से थ्री के बीच में चला जाऊं मैं, तो यह भी एक इंच ही है, ठीक है। इस एक इंच में कितने सेंटीमीटर आ रहे हैं, इस एक इंच में कितने सेंटीमीटर आ रहे हैं, इस एक इंच में कितने सेंटीमीटर हैं, तो एक सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर, तकरीबन 2.54 सेंटीमीटर आ रहा है। क्योंकि टू से थ्री के बीच में जाओ तो क्या आपको दिखेगा, ये एक सेंटीमीटर रहा, फिर ये दो सेंटीमीटर और कुछ आधा सेंटीमीटर भी आ रहा है यहाँ पे, यानी कि एक इंच में 2.54 सेंटीमीटर आ रहा है। तो आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, आप बस इस चीज़ को, इस चीज़ की इमेज दिमाग में रखना, आपको सब कुछ समझ आ जाएगा। एक फुट में आपके पास 12 इंच आ गए, और अगर मैं किसी भी एक इंच की बात करूँ तो एक इंच में हमारे पास ढाई सेंटीमीटर, 2.54 सेंटीमीटर आपके पास रहते हैं एक इंच में। अब सूत के बारे में आपको थोड़ी देर में बताऊंगा। एक सेंटीमीटर की बात करें, जैसे थ्री से फोर की बात करूँ, एक सेंटीमीटर हो गया। इस एक सेंटीमीटर में जो एम एम है वो कितने होते हैं, एक सेंटीमीटर में आपको दस लाइन दिखेंगी बीच में, यानी कि एक सेंटीमीटर दस एम एम के बराबर हो गया। इतना आपको समझ आ गया। वैसे मैं अगर यार्ड की बात करूं तो एक यार्ड किसके बराबर होता है, ये एक फुट था हमारे पास, इसी तरह से दो फुट भी आएगा हमारे पास, ये आ गया हमारे पास दो फुट, ठीक है। दो फीट में हमारे पास क्या हो गया, चौबीस इंच हो गया, क्योंकि एक फुट में बारह इंच तो दो फुट में चौबीस इंच हो जाएगा। उसी तरह से तीन फुट की तरफ हम चलेंगे तो यहाँ पर तीन फुट भी आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे three foot thirty six inches हमारे पास आ गया। तो यहाँ पे देखो दो फुट ग्यारह इंच और दो फुट बारह इंच, यानी कि तीन फीट हमारे पास हो गया, थर्टी सिक्स इंच हमारे पास हो गया। ये जो तीन फीट तक हमारे पास रीडिंग आ रही है, तीन फीट तक की जो मेजरमेंट है, इसे हम यार्ड कहते हैं, यानी कि एक यार्ड में तीन फीट हमारे पास रहता है। इतना आपको समझ आ गया। अब एक मीटर किसके बराबर होता है, जैसे ये सेंटीमीटर चल रहा था ना, सिक्सटी सेंटीमीटर, सेवेंटी सेंटीमीटर, फिर एट्टी सेंटीमीटर, इसी तरह से अगर मैं आगे चलता जाऊं तो यहाँ पे देखो नाइन्टी सेंटीमीटर दिख रहा होगा, फिर ninety one, ninety two, ninety three, ninety four करते करते नाइन्टी एट, नाइन्टी नाइन और हंड्रेड, यानी कि एक मीटर में हमारे पास सौ सेंटीमीटर हो गए। इतना भी आपको समझ आ गया, ठीक है। ये बेसिक बेसिक चीज़ें थी। उसी तरह से मैं एक फुट की फिर से बात कर लेता हूँ। एक फुट में हमने कितना कुछ देख लिया। देखो एक फुट में हमने देखा एक फुट में बारह इंच होते हैं, इतना हमें पता लग गया। अगर हमें पता करना हो एक फुट में कितने सेंटीमीटर, तो वो कैसे पता करेंगे? देखो यहाँ पर हमारे पास अप्रॉक्सीमेटली एक फीट यहाँ पर आ रहा है, ये जो आपको ट्वेल्व दिख रहा है, ट्वेल्व इंचेस होता है ना एक फुट के बराबर, तो ट्वेल्व इंचेस में आपका एक फुट कंप्लीट हो गया। इसके नीचे देखो आपको थर्टी सेंटीमीटर दिख रहा होगा, ये आपको थर्टी सेंटीमीटर दिख रहा है आपको।
अब ये जो एक फुट वाली लाइन है, बारह इंचेस वाली लाइन है, इसको थोड़ा बिल्कुल नीचे बराबर आ जाओ तो थर्टी से कुछ एक्स्ट्रा पार्ट भी आ रहा है, यानी कि एक फुट में थर्टी से कुछ एक्स्ट्रा भी आ जाएगा, यानी कि thirty point four eight centimetre कहने का मतलब है कि एक फुट जो हमारे पास thirty point four eight centimetre के बराबर होता है। इतना आपको समझ आ गया, यानी कि हमने फुट के बारे में समझ लिया, यहाँ पे फुट हमें पता लग गया, इंचेस का हमें पता लग गया, सेंटीमीटर, एम एम, यार्ड सब पता लग गया, मीटर का पता लग गया। अब हमारे पास सूत की टर्न आती है, वो हम समझेंगे, ठीक है। बाकी यूनिट कन्वर्जन कैसे करना है वो आपको एक बार शॉर्ट में बता दूंगा लास्ट में। बाकी वीडियो यूनिट कन्वर्जन पर पूरी आप समझ सकते हो, देख सकते हो। आपको यूनिट्स कन्वर्जन लिखना है यूट्यूब में, आपको सर्च करना है, आपको सामने सबसे ऊपर मेरी वीडियो दिखेगी वहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर चलते हैं, हमारे पास देखो हम सूत के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। हम इसको समझेंगे कैसे, जैसे टू से लेकर थ्री इंच, ये टू इंच है हमारे पास, ये थ्री इंच है हमारे पास, ठीक है। इस रीडिंग को हम लेते हैं, यानी कि टू से लेकर थ्री वाली रीडिंग को हम लेते हैं। ये हमारे पास टू आ गया, ये हमारे पास थ्री आ गया, इस तरह की रीडिंग को हम ले रहे हैं, ठीक है। यहाँ से हम सूत का समझेंगे मतलब क्या है। अब देखो टू से थ्री को एक डिवाइड किया गया है ना, टू है और थ्री है, इसको बीच में मिडल में डिवाइड किया गया, बड़ी सी लाइन बनाई गई है यहाँ पे। यहाँ पर भी लाइन है, यहाँ पर भी लाइन है, लेकिन एक सेंटर में बिल्कुल मिडल में एक लाइन दिख रही है आपको, बड़ी सी लाइन दिख रही है, वो ये आपके सामने है, ठीक है। ये यानी कि वो लाइन मैंने यहाँ पर बना दी। तो इसको हम क्या कह सकते हैं, यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारे पास एक इंच पूरा था, यानी कि ये वन बाई टू हो गया, हाफ इंच हो गया। इतना आपको समझ आ गया, इतना आपको क्लियर हो गया होगा। अब यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये देखो, ये हमारे पास थी वो बड़ी वाली लाइन, ठीक है। एक सेकेंड, इसको फोकस कर लूँ थोड़ा सा, ठीक है। अब यहाँ पर आपको ये बड़ी सी लाइन दिख रही है, ठीक है, टू और थ्री के बीच में आपको बड़ी सी लाइन दिख गई, ये आपने जो देखा। अब इसके लेफ्ट साइड देखो, इसके राइट साइड देखो, वहाँ पे भी दो लाइन आपको दिख रही हैं। अगर इसके मैं लेफ्ट साइड में देखूँ तो यहाँ पर आपको एक लाइन दिख रही है, इसके मैं राइट साइड में देखूँ यहाँ पर आपको एक लाइन दिख रही है, यानी कि फिर से डिवाइड किया हुआ है यहाँ पर। वही काम हम यहाँ पर भी कर लेते हैं, ठीक है। इसके लेफ्ट साइड में भी इसको डिवाइड कर लेते हैं दो पार्ट में, राइट साइड में भी इसको हम डिवाइड कर लेते हैं दो पार्ट में। इतना क्लियर हो गया, इस तरह से भी यहाँ पर किया गया था, ठीक है। एक तो हमारे पास ये था, यहाँ पर फिर से फोकस कर लेते हैं। एक तो हमारे पास ये था कि यहाँ से टू से लेकर थ्री के बीच में एक बड़ा पोर्शन था, यानी कि हाफ इंच। फिर उस हाफ इंच के यहाँ पर भी दो पार्ट में डिवाइड था, यहाँ पर भी एक पार्ट में डिवाइड है। इतना समझ आ गया। वो दो लाइन भी हमने बना दी, ये वाली और ये वाली लाइन भी हमने बना दी। अब हमने ये वाली लाइन भी बना दी, नहीं अभी जो बनाई है, इसके और इसके बीच में भी देखो एक लंबी सी लाइन है, यानी कि इसको भी डिवाइड किया गया है, यानी कि यहाँ पर भी एक पोर्शन है, यानी कि हर एक के बीच में पोर्शन है। वो देखो ये भी लाइन है, यहाँ पर भी था, फिर इसके और इसके बीच में भी एक लाइन आ रही है। इतना आपको समझ आ रहा होगा। ये देखो इसके, ये जो यहाँ पर हमारे पास ये पोर्शन था, इसको दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, ठीक है। फिर इसके और इसके बीच में भी आपको एक लाइन दिख रही है, वो मैं यहाँ पर बना रहा हूँ इस तरह से, ठीक है।
फिर इसके और इसके बीच में भी आपको एक लाइन दिख रही है, और इसके और इसके बीच में भी आपको एक लाइन दिख रही है, यानी कि हर एक पार्ट को भी यहाँ पे दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, ठीक है। यहाँ पर आप देखो टोटल कितने पार्ट हो गए हमारे पास, एक, दो, अच्छा हम देख लेते हैं कितने पार्ट्स में कितने क्वार्टर में इसको डिवाइड किया गया है, वो समझो यहाँ से। देखो एक तो हमारे पास पोर्शन ये वाला हो गया, एक ये दो, एक ये तीन, फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, एट, यानी कि यहाँ पर क्या किया हुआ है, इस एक इंच को हमने जो सामने शो किया वो आठ पार्ट में वो डिवाइड कर दिया। यानी कि हमने क्या किया, एक इंच जो था हमारे पास, एक इंच जो था हमारे पास वो मैंने कहा ना सूत, एक इंच जो है वो आठ सूत के बराबर होता है। आपको यहाँ से समझ आ गया सूत का साइज़ कितना हो रहा है यहाँ पर। देखो यहाँ पर क्यों, क्योंकि मैंने पहले क्या किया, एक इंच को हाफ इंच में डिवाइड किया, एक इंच को मैंने हाफ में डिवाइड किया, ठीक है। यहाँ पे एक इंच को मैंने हाफ में डिवाइड किया, फिर उसका भी हाफ किया, फिर उसका भी हाफ किया, इस तरह से हम करते गए। हालांकि आगे और भी डिवीजन है, लेकिन हम वहाँ तक नहीं जा रहे, क्यों, क्योंकि हमें सूत के बारे में समझना है। तो हमने यहाँ पर क्या किया, आपको मैंने बता दिया ये साइज रहा सूत का, यानी कि यहाँ पर अगर हम देखें एक बार स्केल में फिर से अगर हम देखें, ध्यान दें तो यहाँ पर देखो एक सूत कितना हो गया, यहाँ से लेके यहाँ तक का साइज़ एक सूत, यहाँ से लेके यहाँ तक का दो, यहाँ से लेके यहाँ तक तीन, यहाँ से लेके यहाँ तक चार, इस तरह से चार और आगे, यानी कि आठ सूत, एक इंच जो है वो आठ सूत के बराबर होता है। यहाँ यहाँ पर आपको मैं यह बताना चाहता था, ठीक है। अब एक सूत की मैंने बात की यहाँ पर, एक बार फिर से यहाँ पे फोकस कर लेते हैं। अब मैंने यहाँ पे एक सूत की बात की है, ठीक है। तो एक सूत यहाँ से लेके यहाँ तक आ गया, इसके बीच में भी पार्ट्स है ना एम एम वाले, तो यानी कि एक सूत को आगे भी हम डिवाइड कर सकते हैं एम एम में। तो एक सूत में हमारे पास अप्रॉक्सीमेटली थ्री एम एम आप कह सकते हो, एक्चुअल में थ्री पॉइंट वन।